मैं अप सब्ते केचर औछ अवोध काई कि एज़ेंट पनी अगर आपको यह पसंद राएं तो इसे बार जरूं झूरीख लेएं इस ट्रीम केचर को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक मेटल रिंग ली है जो मार्केट में इसली 10 रुपीज में अवेलेबल है इस रिंग के ऊपर आप किसी भी कलर की वुलन यान से इसे रेप कर दें के ऊपर गुलन यान को रेप करने के बाद अब यहाँ पर में बीच में क्रोशेट से बना हुआ सरकल ले रही हूं आपको यह मार्केट में इसली 15-20 रुपीज में मिल जाएगा इसे आप भुलन यान के छोटे छोटे टुकड़े लेकर बीच में हैंग कर दें जैसे कि आप वीडियो में देख पाएंगे कि अपको झाल झाल करोशेर सरकल को बीज में लगाने के बाद मैंने यहां पर दूसरी कलर की भूलन यान का यूज किया है यहां पर मैंने अराउंड टेन पीसेश लिये हैं 50 सेंटिमेटर के और इन्हें इस रिंग पर हैंक कर दिया है बूलन यान के इन पीसेश को हैंग करने के बाद अब मैं यहां पर फेदर का यूज कर रही हूं यह फेदर का पेकेट आपको 15 टे 20 रुपीज में मार्केट में मिल जाएगा यहां पर मैंने कलरफूर फेदर का यूज किया है जिससे इसका लूप और भी ज्यादा ब्राइट और अच्छा आएगा अब मैं इनके स्टार्टिंग पोर्शन पर राउंड मिरर का यूज कर रही हूं जिससे इसका लूप और अच्छा आएगा पर फेदर लगाने के बाद अब हम यान के दूसरे एंड पर भी फेदर स्टिक कर देंगे और उसके उपर भी मिरर लगा देंगे कर दो कर दो को और ज्यादा इंहांस करने के लिए यान के स्टार्टिक कोशन पर पॉम पॉम का यूज कर लें कर दो बादे हैं प्रिम केचर रूम की वोल को डेकॉर करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं आप इस पर फेरी लाइट्स लगा कर वी से डेकॉर कर सकती हैं इजी एंड अफोर्डेबल डियाइवाइ पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक एंड शेयर करें झाल झाल